समस्कार आदा आप देख रहे हैं टाइम 24 न्यूज और मैं हूँ आपके साथ हामिज सेफी दोस्तो 2022 को लेकर सोशल मीडिया पर चल रही चर्चा और लगाई जा रहे कयासों पर आज वराम लगया है सोशल मीडिया और एक न्यूज चैनल पर लगतार चल रही फेक न्यूज का सर्च हम आपके सामने रख रहे हैं क्योंकि बहुजन समाज पार्टी के मुखिया मायावती ने उन खबरों का खंडन किया है जिसमें कहा गया था कि वो A.I.M.I.M.P.M.O. असादुती नवाएसी से यूपी मिदान सवा चुनाब में गटबंदन करेंगी बस्पा सुपरीमो ने खुद ट्वीट करते हुए ऐसी खबरों को सिरे से खारिच कर दिया है बस्पा सुपरीमो ने अपने ट्वीट में कहा कि ये ब्राहमक और तथे हिंखबरे हैं इनमें रत्ती भर भी सच्चाई नहीं है इसके अलावा मायावती ने अपने अगले ट्वीट में कहा कि इस सम्मद में पार्टी दुआरा फिर से ये है इस पश्ट किया जाता है कि पंजाब को छोड़कर यूपी और उत्राखण परदेश में अगले वर्ष के प्रारम में होने वाले विधान सबा का ये है आम चुनाब बीएसपी किसी ही पार्टी के साथ कोई घटवनन करके नहीं लड़ेगी अर्थात बीएसपी अकेले ही चुनाब लड़ेगी दोस्तों फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो अगर आपको पसंदाई हो तो इस वीडियो को लाइप करके शेयर कर दे और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जन्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार आदाब जैनल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले